जोतदारों का उदय। जमींदार हमने सुना, एक नए वर्ग का उद्भव हुआ। ये जोतदार कौन थे और हमारे पाठ का ये आखिर ये हिस्सा क्यों बने हैं? निश्चित रूप से इसका कुछ कारण था, और कारण ये है कि जोतदार भी एक ताकतवर वर्ग के रूप में 18वीं सदी के अंतिम वर्षों में उतरे। मैं पुनः आपको स्मरण दिला दूँ कि सत्रह में प्लासी का युद्ध से अंग्रेजों के शासन की शुरुआत हुई बंगाल में। सत्रह में बक्सर की लड़ाई हुई, उसके बाद उनकी सत्ता बढ़ी, उनकी ताकत बढ़ी, और सत्रह सौ तिहत्तर चौहत्तर आते आते अंग्रेजी संसद, ब्रिटिश संसद ने एक तरीके से ये स्पष्ट कर दिया कि ईस्ट इंडिया कंपनी निश्चित रूप से हमारे इशारों पर चलेगी। परिणाम क्या हुआ कि वहाँ से नियम कानून आने लगे और साइड बाय साइड बंगाल में एक नए धनी किसानों का वर्ग भी सामने आ गया। ये जो धनी किसानों का वर्ग है, इसे ही कहते हैं जोतदार, या ये बड़े शक्तिशाली लोग थे। ये जोतदारों का शक्तिशाली हो जाना फ्रांसिस बुकानन, जो जिसने उस काल के बारे में विस्तार से, खासकर बंगाल में एक जगह है दिनाजपुर, दिनाजपुर के बारे में इसने बहुत लिखा है और उसमें विस्तृत विवरण दिया है इन जोतदारों के बारे में। तो इस विस्तृत विवरण से हमें काफ़ी कुछ जानकारी मिलती है। 19 सदी के प्रारंभ में तो ये जोतदार बड़े शक्तिशाली हो गए थे। 19वीं सदी के प्रारंभ में, अर्थात 1800 वर्ष 1800 की समाप्ति के बाद जो नया वर्ष चलता है वह 19वीं शती कहलाता है। उसके प्रारंभ में आते आते इनकी ताकत बहुत बढ़ गई थी, इनकी सत्ता बहुत बढ़ गई थी, और इसके मुख्य रूप से दो कारण देखे जा सकते हैं। पहला, जमीन के जो विशाल रकबे, रकबा यानी क्षेत्र, जमीन के बड़े-बड़े क्षेत्र इन किसानों के पास थे। ये बहुत बड़े-बड़े क्षेत्र में खेती करते थे। कई किसानों के पास तो हजार हजार एकड़ जमीन थी, और इसके साथ ही ये हजारों एकड़ जमीन के साथ आर्थिक रूप से तो ये बड़े शक्तिशाली थे, सामाजिक रूप से भी एक ताकतवर शक्ति के रूप में उभर गए थे, क्योंकि जिनके पास लक्ष्मी है उनके पास ताकत है। तो समाज में भी इनका स्तर बहुत ऊंचा हो गया था। तो पहला कारण तो बहुत बड़ी बड़ी विशाल भूमि के मालिक होना, उसका भूस्वामित्व। और दूसरा कारण था कि जो जिस क्षेत्र में जोतदार रहते थे उस क्षेत्र का जो स्थानीय व्यापार हो या वहाँ की जो साहूकारी हो, जिसमें पैसे का लेन देन ब्याज पर, उधार पर, लोन पर, उसमें भी इनका दरकार था, उसमें भी इनकी दखल थी। तो एक तरीके से अपने क्षेत्र के जीवन यापन के सभी पहलुओं में इन जोतदारों का बहुत बड़ा दखल था और सभी तरह के कारोबारों को उस क्षेत्र के नियंत्रित करने लगे थे। केवल खेती ही नहीं, पैसे की लेन देन, व्यापार आदि में भी इनका काफ़ी बड़ा नियंत्रण था और गरीब काश्तकार जो थे बेचारे इनसे बड़े भयभीत रहते थे, क्योंकि इनकी ताकत बहुत ज़्यादा थी और इनसे भयभीत रहने के कारण इसका दुरुपयोग होता था और ये काश्तकार किसी भी स्थिति में आगे बढ़ने की स्थिति में नहीं थे। एक ज़िक्र मैंने पूर्व में किया था बटाईदार का। तीन तरह के बटाईदार होते थे। अंग्रेज़ों के समय में इसे बटाईदार भी कहते थे, अंग्रेज़ों के समय में इन्हें अधियार भी कहते थे और बागीदार भी कहते थे। बटाईदार, बागीदार और अधियार, ये इनसे खेती करवाई जाती थी। तो जोतदार इन लोगों से खेती करवाने लगे। थे तो खुद ही किसान, लेकिन अब खुद ही किसानी न करके, क्योंकि बहुत धनाढ्य थे, क्योंकि बहुत संपन्न थे, और ये लोग भी विलासिता की ओर बढ़ चले थे, इन्होंने एक तरीके से बटाईदारों को ये खेती का काम दे दिया। इनके अपने स्वयं के हल होते थे। तो ये क्या करते थे? बटाईदार खुद खेती करते थे। जो ज़मीन इनको जोतदारों द्वारा दी जाती थी उस पर वो खेती करते थे अपने हल से, और खेती करने की एवज में उत्पादन का आधा हिस्सा खुद रखते थे और आधा हिस्सा जमींदारों को देते थे। फिर जमींदार उस आधे हिस्से में से निर्धारित किए गए कर को देता था और बाकी अपने पास रखता। मतलब आप सोच सकते हैं कि कितनी लंबी चेन एक चली होगी। सबसे ऊपर राजा आया, राजा के बाद उसके दरबारी मंत्री वगैरह हुआ करते थे, उसके बाद आप समझ सकते हैं कि ज़मींदार हुए, ज़मींदार के बाद फिर बटाईदार हुए, अमलदार हुए, और तो और अब अब यहाँ पर बटाईदारों में भी विभिन्न श्रेणियाँ आ गई और उत्पादन पर किसी का ध्यान नहीं, सबका ध्यान केवल कर पे था। तो ये जो जोतदार थे ये बड़े ताकतवर हो गए और इनका इनकी ताकत की खामियाजा बाद में जमींदारों को भुगतना पड़ा। थोड़ा सा हम और आगे बढ़ते हैं और जानने की कोशिश करें कि आखिर बटाईदारों के, आखिर जमींदारों की तुलना में इन जोतदारों की शक्ति इतनी बढ़ी क्यों, इतने ताकतवर क्यों हो गए कि बाद में वो अंग्रेजों के लिए समस्या हो गया। जोतदारों की अपेक्षा जमींदारों की ताकत में कमी क्यों हुई, इसके क्या कारण थे? बड़ा स्पष्ट है। पहला कारण, कि जोतदारों की शक्ति गाँव में काफ़ी थी। आपको याद होगा, मैंने अभी अभी आपको ज़िक्र करके बताया कि ज़मीन बहुत सी नीलाम होती थी कर समय पर न देने के कारण, और एक नए तरीके के ज़मींदार पनपने लगे थे जिनकी संख्या बहुतायत या बढ़ती जा रही थी, और वे जमींदार कहलाते थे अनुपस्थित जमींदार, यानी वो शहरों में रहते थे। अब जो जमींदार शहर में रह रहे हैं, जिनका गाँव से कोई संपर्क नहीं है, जिनका गाँव से कोई संबंध नहीं है सिवाय राजस्व लेने के, और वह राजस्व भी वे एक अधिकारी जिसका नाम अमल था, जिसका पद का नाम अमल था, उससे लेते थे, क्या इन जमींदारों का किसी तरीके से संबंध रहेगा इन किसानों के साथ, जो बटाईदारों के साथ, रैयत के साथ? तो इसलिए निश्चित था कि पहला कारण यदि हम देखें कि जमींदार शहर में रहते थे, प्रत्यक्ष रूप से उनका इस वर्ग से, ग्रामवासियों से उनका कोई संबंध नहीं था। उसके उल्टे जोतदार जो था वह गाँव का स्थायी निवासी था, ताकतवर तो था ही, उसकी ताकत के सामने सभी नतमस्तक थे, इसमें कोई दो मत नहीं, पर ताकत के अलावा वह प्रत्यक्ष रूप से वहाँ उपलब्ध था, परोक्ष रूप से नहीं। तो इस प्रकार जोतदार की प्रत्यक्षता उसे उस समाज में, उस एरिया में, उस तबके में ज़्यादा नियंत्रण के लिए उसको शक्ति देती थी। उसके पास नियंत्रण करने की बेहतर गुंजाइश थी अनुपस्थित जमींदारों की तुलना में। दूसरा कारण जिसके कारण जोतदार ज़्यादा ताकतवर हुए, वे गाँव में लगान वृद्धि तो होती थी समय समय पर नियमानुसार, उसके अलावा बोली भी लगती थी, नीलाम भी होती थी। तो जोतदार जो थे वह सामान्यतया लगान वृद्धि के मुद्दे पर लेकर जब तब अमलदार से टकराते थे, यानी जब तब जमींदार से टकराते थे। और ये जोतदार धनी वर्ग के किसान थे, तो सामान्य किसान भी जो थे, चाहे बटाईदार क्षेत्र के, चाहे रैयत स्तर के, इस अन्य वर्ग के किसान भी इन जोतदारों के साथ रहते थे, एकजुट रहते थे, क्योंकि उनका मुद्दा था लगान वृद्धि पर रोक लगाने का, या लगान वृद्धि को कम करने का, या लगान माफ करवाने का अनुरोध। तो इस प्रकार ये जोतदार ग्राम में जमींदारों की लगान वृद्धि का सतत रूप से विरोध करते थे। और इसके अलावा जोतदार अपनी ताकत के बल पर जो जो रेवेन्यू ऑफिशियल्स थे, जो अमलदार थे, जो कर वसूल करने और निर्धारित करने आते थे, इन लोगों को भी बार बार परेशान करते थे। कुछ न कुछ अड़ंगा लगाकर कर देने की प्रक्रिया में विलंब करते थे। और यदि जोतदार इसमें सफल हो जाते थे तो नीचे के तबके के रैयत आदि लोगों को भी इसमें राहत मिलती थी, क्योंकि उनके लिए भी फिर यह लागू हो जाता था कि हाँ कर को विलंब से दिया जा सकता है। इस प्रकार स्थानीय बटाईदार, स्थानीय रैयत इन जोतदारों को अपना हितैषी मानते थे, उन्हें अपना आ, अपना समर्थक मानते थे और एक तरीके से उन एक दूसरे की मदद करते थे। जयदार इसके अलावा ये पूरी कोशिश करते थे कि उन्हें इस रैयत समाज का पूरा समर्थन मिले और इस पूर्ण समर्थन के मिलने से उनको फ़ायदा क्या था कि वे अपने पक्ष में सबको एकजुट कर सकें। तो अपना पक्ष मजबूत करने के लिए भी स्थानीय स्तर पर रहने वाला यह शक्तिशाली वर्ग ये सुनिश्चित करता था कि उस समाज के लोग उनके साथ रहें। और परिणाम क्या हुआ कि जमींदार भू संपदा के राजस्व का भुगतान समय पर नहीं कर पाता था और नहीं करने पर जमीन नीलामी होती थी। अब देखिए चक्र, विषम चक्र कैसा है। जोतदारों की ताकत के सामने अमलदार झुक रहा है क्योंकि वह समय पर कलेक्ट नहीं कर पा रहा है टैक्स, और यदि समय पर वसूली नहीं कर पा रहा है तो वह जमींदार को राजस्व समय पर दे नहीं पा रहा है। जमींदार को राजस्व समय पर ना देने के खामियाजा जमींदार को किस रूप में भुगतना पड़ता है? उसकी जमीन नीलाम होती है और इस प्रकार जोतदार और ताकतवर होता है और रैयत इसे अपनी एक तरीके से विजय समझता था। साथ ही एक बिंदु और, जब ये भूमि नीलाम होती थी तो कई बार देखा गया कि जोतदारों ने ही, जो स्वयं धनी किसान थे, उन्होंने ये जमीन खरीद ली। तो इस प्रकार इस पूरी प्रक्रिया में हम देखते हैं इन पांच छह कारणों के से ये स्पष्ट दिखता है कि कैसे जोतदार दिन ब दिन अपनी ताकत बढ़ाते जा रहे थे और यह एक अंतिम कारण बनता है कि उनकी शक्ति में, उनकी ताकत में लगातार इसीलिए दिन ब दिन वृद्धि होती गई। एक अंग्रेजी में एक लॉ ऑफ बैलेंस है, यदि एक की ताकत घटती है तो स्वाभाविक रूप से दूसरे की शक्ति बढ़ती है। तो यहाँ भी वही नियम काम कर रहा था, जोतदारों की शक्ति बढ़ने लगी तो जमींदारों की शक्ति में ह्रास होने लगा, गिरावट आने लगी। इन जमींदार, ये जो जोतदार थे, इन्हें अलग-अलग नाम से पुकारा जाता था। खासकर बंगाल में हलदार बोलते थे, साथ ही मंडल भी इनको बोला जाता था और उन्हें बांटीदार भी बोलते थे। तो ये अलग-अलग नाम इन लोगों को दिए गए थे और इससे ये स्पष्ट परिलक्षित है कि जोतदार की शक्ति और ताकत दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रही थी, विशेषकर बंगाल में।
जोतदारों की बढ़ती शक्ति और जमींदारों की घटती ताकत, ये एक स्वाभाविक प्रक्रिया थी। और इसी स्वाभाविक प्रक्रिया का परिणाम था कि गाँव में जोतदार और अन्य वर्ग के लोग एकजुट थे और जो अनुपस्थित जमींदार थे, वे लोग अपने को अलग थलग समय के साथ पाने लगे थे।